दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
दोस्त, CEO मिस्टर एस का यह बार बार कहना कि दुनिया में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो Onpassive को धरातल पे धूम मचाने से रोक सके, एक ऊपर वाले सुप्रीम पावर को छोड़कर। तो हम इसी बात से समझ सकते हैं कि उन्हें कितना अधिक कॉन्फिडेंस है अपने आप पर, Onpassive पर एंड इसके 14 लाख फाउंडिंग मेंबर्स पर। फिर भी कुछ फाउंडिंग मेंबर्स इस बात से बहुत अधिक परेशान हैं कि कहीं American government agency security and exchange commission ने Onpassive के अकाउंट फ्रीज कर दिए या Onpassive के आने पर रोक लगा दे, तब क्या होगा? तब तो हमारी सारी उम्मीदें, सारे सपने टूट जाएंगे। तब तो हम शायद कहीं मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रह जाएंगे। इतने अधिक प्रचार प्रसार कर चुके हैं अपने मिलने वाले सक्सेस का, अचीवमेंट का, और तब तो सभी लीडर्स एंड CEO भी कह देंगे कि ऊपर वाले की अगर यही मर्जी है तो कोई क्या कर सकता है। दोस्त, मैं समझ नहीं पा रहा हूं, जब CEO मिस्टर एस लगभग डेली हमसे रूबरू हो रहे हैं, हर नए अपडेट से हमें अवगत करा रहे हैं कि सिर्फ एक आध हफ्ते के अंदर ही Onpassive इतिहास रचने जा रहा है, इंटरनेट पे तहलका मचाने जा रहा है, mobile app, O verify, O connect and package वगैरह सब कुछ लाने जा रहा है। 97 डॉलर्स भी इसी हफ्ते रिफंड मिल जाने का उम्मीद है हमें। इसके बाद हमारे सक्सेस का शुरुआत हो जाना है। इतने सारे एक्साइटमेंट भरे अपडेट सुनने के बावजूद भी अगर कोई फाउंडिंग मेंबर्स निगेटिव सोचे, उसका क्या मतलब है? अरे भाई, जो भी सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ने केस दर्ज किए हैं उसका जवाब देने के लिए Onpassive के पास बहुत बड़ा और एक्सपर्ट लीगल टीम है। और सबसे बड़ी बात कि जो कुछ भी होना है वह सामने आएगा, तो फिर उसके लिए पहले से ही कुछ अनुमान लगाने की या सोचने की या चिंतित होने की क्या जरूरत है। हमें उस चीज के होने का इंतजार होना चाहिए जिसके होने के अपडेट्स हमें मिल रहे हैं। दोस्त, अगर सही ढंग से देखा जाए तो उस केस में पॉइंट तो बहुत सारे रखे हैं एसईसी ने, बट उसमें कोई खास जान नहीं दिख रहा। मिस्टर एस ने 2018 में लॉन्च होने के बात किए थे, क्यों नहीं किए? 2019 में भी 2 से 3 बार लॉन्च होने के अपडेट दिए थे, क्यों नहीं किए? 2020 में भी लॉन्च करने की बात किए, क्यों नहीं हुआ? ऐसे ही 2021-22 को लेकर भी कुछ पॉइंट्स हैं। इस संदर्भ में एसईसी का कहना है कि जब 2018, 19, 20 में किसी प्रोडक्ट को बनाने पे कोई काम ही नहीं हो रहा था, कोई एम्प्लॉय, कोई इंजीनियर्स नियुक्त ही नहीं हुए थे, तो फिर लोगों को गलत इंफॉर्मेशन देकर, लोगों को गुमराह करके फाउंडर पोजीशन के नाम पे क्यों पैसा कलेक्शन होते रहा? 2018-19 में तो एस और उनके वाइफ को छोड़कर कोई तीसरा स्टाफ ही नहीं थे, तो फिर ये कौन सा प्रोडक्ट पति पत्नी मिलकर बना रहे थे? मिस्टर एस और उनके वाइफ ने कलेक्ट हुए पैसों को अपने पर्सनल कामों में, अपने घरेलू कार्यों में क्यों खर्च किए हैं? उन पैसों को क्रिप्टो वगैरह में क्यों इन्वेस्ट किए हैं? कुछ इसी तरह के पॉइंट रखे हैं सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ने। दोस्त, थोड़े देर के लिए हम मान भी लेते हैं इन सारी बातों को, मिस्टर एस ने हमसे कलेक्ट हुए पैसों को पर्सनल कामों में यूज किए या क्रिप्टो वगैरह में इन्वेस्ट किए। हम इस बात को अगर मान भी लें तो वे 800 करोड़ के लगभग अपने पर्सनल यूज में या कहीं इन्वेस्ट में खर्च किए हैं। तो Onpassive के निर्माण में एंड उसके अभी तक के जर्नी में उन्होंने हजारों करोड़ रुपए खर्च भी तो किए हैं, जो कि हमें साफ साफ दिख रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि उन्होंने जो भी 97 डॉलर्स करके लिए हैं हमसे फाउंडर पोजीशन देने के लिए, वो सारे के सारे पैसे वे हमें रिफंड भी तो देने जा रहे हैं। और वे बार बार हमसे कहते भी आए हैं कि अगर कोई यहाँ लॉन्चिंग होने तक इंतजार नहीं कर सकता या उसे विश्वास नहीं हो इस कॉन्सेप्ट पे, तो वह कभी भी अपना रिफंड ले सकता है। किसी भी फाउंडिंग मेंबर्स को उन्होंने जबरदस्ती नहीं रोक रखा है। यहाँ हर वक्त रिफंड के ऑप्शन मौजूद रहे हैं, आज भी हैं। और इस बारे में इन पांच सालों में चौदह लाख फाउंडिंग मेंबर्स में से किसी एक ने भी Onpassive या CEO मिस्टर एस के विरुद्ध कोई कंप्लेन नहीं किया है, क्योंकि उन्हें पूर्ण भरोसा और विश्वास है CEO मिस्टर एस पे एंड Onpassive पे। रही बात 2018 से 2022 तक कई बार लॉन्च होने का अनाउंसमेंट करने के बावजूद भी लॉन्चिंग नहीं होना, तो सबके अपने अपने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होते हैं। हो सकता है Onpassive के निर्माण के साथ साथ वे रजिस्टर्ड कस्टमर या फाउंडिंग मेंबर्स एक बड़े कम्युनिटी बनाने के प्लानिंग पे काम कर रहे हों। अब कैसे क्या हुआ है उसका जवाब जरूर होगा लीगल टीम के पास। 2018-19 में एम्प्लॉई नहीं थे तो क्यों नहीं थे, अगर थे तो कहां थे और कितने थे, उस वक्त किसी प्रोडक्ट के निर्माण हो रहे थे या नहीं हो रहे थे, या सिर्फ ऐसे ही प्रोडक्ट के नाम पे फाउंडर पोजीशन दिए जा रहे थे, ये सब security and exchange commission and OnPassive के बीच का मामला है। मुझे लगता है एसईसी के सारे पॉइंट्स के जवाब हमारे लीगल टीम के पास तैयार होंगे। जब वक्त आएगा ये अपना पक्ष, अपना दलील, अपने सारे प्रूफ रखेंगे एसईसी के पास। इस केस में ऐसा कुछ खास नजर नहीं आ रहा जिससे Onpassive का अकाउंट फ्रीज हो जाए या फिर बैन लग जाए Onpassive पे। हाँ, ऐसा तब हो सकता है जब Onpassive या इसके लीगल टीम एसईसी के किसी भी पॉइंट का जवाब नहीं देते हैं, लेकिन यहां तो लीगल टीम 100% तैयार है अपने सारे प्रूफ के साथ अपना पक्ष रखने के लिए। इसलिए मुझे नहीं लगता है कि इससे Onpassive के ऊपर कोई भी दुष्प्रभाव पड़ेगा। अगर देखा जाए तो टोटल करीब 14 लाख फाउंडिंग मेंबर्स में से 40 से 50 परसेंट फाउंडिंग मेंबर्स तो हमारे इंडिया से ही हैं। इसके प्रोडक्ट्स के निर्माण भी इंडिया में ही हो रहे हैं या हुए हैं। यहां तो कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुआ Onpassive या CEO मिस्टर एस के साथ, यहां तो कोई कंप्लेन नहीं हुआ Onpassive पे, जबकि सबसे अधिक फाउंडिंग मेंबर्स इंडिया से ही हैं एंड Onpassive को सबसे अधिक पैसे भी इंडिया से ही गए हैं। फिर भी कहीं कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ किसी भी फाउंडिंग मेंबर्स को यह मतलब नहीं है कि हमारे द्वारा दिए गए सौ सौ डॉलर्स को मिस्टर एस अपने पर्सनल यूज में खर्च कर रहे हैं या कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमें इंतजार है इसके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज मार्केट में आने के, उसके सेल्स एंड मार्केटिंग होने का एंड उससे हमें एफिलिएट कमीशन जनरेट होने का। हम जो अपने फाउंडर पोजीशन के लिए उन्हें दिए हैं उससे कई गुना अधिक खर्चे उनके दिख रहे हैं। दोस्त, इस केस से नुकसान तो कुछ भी नहीं दिख रहा, हाँ फायदे जरूर नजर आ रहे हैं।
जैसे ही Onpassive को एसईसी के द्वारा क्लीन चिट मिल जाएगा, सारे आरोप बेबुनियाद निराधार साबित हो जाएंगे। Onpassive में होर लग जाएगा कस्टमर्स एंड रीसेलर्स बनने का। फिर किसी के लिए यह जानने या समझने का जरूरत ही नहीं रह जाएगा कि Onpassive लीगल है या इलीगल है, Onpassive सही है या गलत है, यह कोई एमएलएम कंपनी है, चेन या नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी है या pure EI based IT company है। लोगों के सारे सवाल, सारे कंफ्यूजन, सारे निगेटिविटी दूर हो जाएंगे। Onpassive बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बनकर उभरेगा मार्केट में। यह जो कुछ भी हुआ है, अगर हम उसे निगेटिव वे में लेते हैं तो लगेगा यह कोई बहुत बड़ा बाधा उत्पन्न करने के लिए हुआ है, और अगर हम इसे पॉजिटिव वे में लें तो यह मानकर चलें जो कुछ भी हुआ है यह Onpassive को एंड इसके फाउंडिंग मेंबर्स को और अधिक स्ट्रॉन्ग, और अधिक सक्सेसफुल एंड और अधिक वैल्यूएबल बनाने के लिए हुआ है। इससे सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन से क्लीन चिट मिल जाने के बाद अब किसी के भी मन में कोई किंतु परंतु अगर मगर नहीं रह जाएगा। दोस्त, इन सब बातों का चर्चा करना मेरा बिल्कुल भी मकसद नहीं था, बट कुछ नेगेटिव वीडियो सुनकर बहुत सारे फाउंडिंग मेंबर्स परेशान होने लग जा रहे हैं, उनके लगातार मेल मैसेज वगैरह मिल रहे हैं। इन सब बातों के रिगार्डिंग अब एक एक करके कितने लोगों को समझाया जा सकता है, इसलिए मुझे अपने वीडियो में इन सब बातों का जिक्र करना पड़ जाता है ताकि सभी लोग हर एक सिचुएशन से रूबरू हो सकें, क्या कुछ हो सकता है उसे जान सकें। दोस्त, यह पक्का मानकर चलें यह जो कुछ भी हुआ है वह बहुत अच्छा हुआ है, खासकर हम फाउंडिंग मेंबर्स के लिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी फाउंडिंग मेंबर्स हैं जिन्हें यह लगता है कि बार बार किसी चीज के होने का डेट देकर हमें एक तरह से गुमराह किया जाता है, हमारे इमोशन से खेला जाता है, होता कुछ भी नहीं है। वैसे लोगों का भी यह भरोसा पक्का हो जाएगा कि हम रियल में एक बहुत बड़ी legal and authentic E I based IT company के फाउंडिंग मेंबर्स हैं। यहाँ जो कुछ भी हो रहा है उन हर एक चीजों से हमारे सक्सेस जुड़े हैं, लोगों के सारे भ्रम दूर हो जाएंगे। दोस्त, किसी भी तरह के निगेटिव बातों से दूर रहना है, बस इतना जान लीजिए Onpassive को दुनिया में आने से कोई भी नहीं रोक सकता। और सबसे बड़ी बात कि अब इसके आने में अधिक देर भी नहीं है, एक आध हफ्ते में ही बहुत कुछ देखने को मिलेगा हमें। हैदराबाद ऑफिस में भी काफी शानदार तरीके से इंडिपेंडेंस डे मनाया गया। Chief operating officer Mohammad Kamal and chief marketing officer Mohammad Najal ने कुछ गुड मैसेज भी दिए हैं हमें इस हफ्ते के रिगार्डिंग। उन्होंने कहा है कि कुछ बहुत अच्छा, कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। अब क्या कुछ होने वाला है ये तो क्लियरली उन्होंने नहीं बताया, बट हम उनके मैसेज से समझ सकते हैं कि इस हफ्ते से लेकर अगले हफ्ते तक में क्या कुछ होने वाला है। दोस्त, चाहे कोई कुछ भी कर ले, Onpassive को 100% आना है और यह आ रहा है। इसके तेज रफ्तार को रोक देने की शक्ति किसी में भी नहीं है। यह अगस्त का महीना हमारे लिए बहुत ही यादगार बनने वाला है और सच पूछिए तो इस मंथ से हमारी ढेर सारी उम्मीदें भी जुड़ गई हैं और हमारे उम्मीदों पर खरे उतरने के लिए मिस्टर एस तैयार भी दिख रहे हैं। बस जरूरत है हमें भी अपनी पूरी तैयारी कर लेने की, ताकि हम Onpassive के साथ अपनी सक्सेस के खूबसूरत सफर को शुरू कर सकें। दोस्त, कामयाबी हमें Onpassive से मिलना है।
तो जहां से सक्सेस मिलना है हमें, जहां से अचीवमेंट मिलना है हमें, जहां से सपने हमारे पूरे होने हैं, उसके साथ हमें एंगेज रहना जरूरी है, उसके बातों को हमें मानना जरूरी है, या वैसे लोगों को सुनना जरूरी है जो हमारे असफल होने की राह देख रहे हों, हमारे बर्बाद होने की दुआएं कर रहे हों, जो किसी न किसी बहाने एक जोंक की तरह चिपक कर हमारा खून चूसने का प्रयास कर रहे हों। भाई, जिन चीज़ों से हमारा फ्यूचर जुड़ा हो, हमारी ज़िंदगी जुड़े हों, हमारे सपने जुड़े हों, हमारा सक्सेस जुड़ा हो, अगर उसी के बारे में कोई निगेटिव फैलाए, भ्रम फैलाए, वह कैसे हमारा भला चाह सकता है? इन सब बातों को समझने की जरूरत है हमें। ऐसे लोग हमेशा यही मनाएंगे कि कैसे भी करके ऑन पैसिव फेलियर हो जाए, फाउंडिंग मेंबर्स की उम्मीदें सपने टूट जाएं, ताकि हम सीना ठोक कर कह सकें कि मैं तो बहुत पहले से ही यह कहते आ रहा हूं कि यह गलत कंपनी है, यहां चीट किया जा रहा है फाउंडिंग मेंबर्स के साथ। दोस्त, इस तरह के लोग सिर्फ अपनी बात ऊपर रखने के लिए कुछ भी गलत सोच सकते हैं, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसे लोगों के भी बहुत ही जल्दी पांव के नीचे से जमीन खिसकने वाले हैं ऑन पैसिव एंड हमारे कामयाबी को देखकर। बैक ऑफिस से जुड़े रहें। अगर अधिक बार संभव नहीं हो सके तो कम से कम एक आध बार भी पूरे 24 घंटे में अपने अकाउंट को जरूर लॉगिन करें, क्योंकि हम काफी करीब हैं अपनी सफलता के।
आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।